कि अगे गाई तो कैसे हो आप लोग उमीड करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे हम भी बहुत अच्छे हैं तो हम आज जिक नएफ वीडियो के साथ वांपिस अपका हमारे व्लोग में अच्का व्लोग कुछ खास होने वाल है आज हम लेके जाने आ रहे हैं आपको मियानमार और इंडिया के बॉर्डर पर जो कि हमारे यहां से सिरफ दोसों में चर्टी दूरी पर है अरे अरे लुको कहा जा रहे हो वीडियो तो पुरी देख के जाओ स्किप मत पर रहे हैं वह पहुंच चुके हैं बॉर्डर पर तो हमारे साथ हैं हमारे अभीजीट भाई और आकांशा भाई जो की मियानमार से बिलॉंग करते हैं और इनको जो है बहुत सारी भाषाएं आती है तो चलते हैं अब बॉर्डर की तरफिया है तो आप ये आइरन ब्रिज देख रहे हैं ये दौनों देशों को आपस में जोड़ता है तो अभी फिलाल इसी ब्रिज से काम चल ला है और यहां पर एक दूसरा ब्रिज भी बन रहा है जिसका कर्षा तो वर्क इन प्रोग्रेस है तो हम आपको वो चीज भी दिखा देते हैं कि कैसे ब्रिज बन रहा है कि तना हाइट है क्या है तो कुछ इस परकार का गाईस यहां पर ब्रिज बनने वाला है बहुत बड़ा कि हमारे अभिजीत भाई कह रहे है एक पिलर जो है म्यानमार में है और वो सामने वाला वो सामने वाला इंडिया है यह ब्रिज जो है दोनों देशों को आपस में जोड़ने वाला है और यह जो एक छोटी सी नदी है यहां पर अभी तो इस नदी में उतना पानी नहीं है पर बरसात में यहां पर बहुत ज्यादा पानी हो जाता है तो अब आपको ले चलते हैं उस साइड की तरफ से उस हमेर सेर्ट काल तो रिंमें & स्वारग कर चाय जिन्दगी आसी जीत चाय जिन्दगी तो दोस्तों अभी हम इंडिया में और वो जो सामने है वो मैयानमार है और जो वो पीछे घर देख रहे हैं वो हमारा कैम्प है तो गाइज यह आप देख सकते हैं यहाँ पे एक जो है मकान था वो ढह गया है पूरा कल रात को यहाँ पे बहुत ही जाला बारिश हुई है और तुफाना है बहुत भ्यंकर तुफाना है जिन्दगी ऐसी जित बचा है जिन्दगी है तो दोस्तों यहाँ से बारत की शुरुवात होती है पूरी आप देख सकते हैं और फुस पार है मेयानमार तो गाइज हम अब जा रहे हैं मेयानमार में वापिस तो अब मिलते हैं आपको next video में हमेना प्लाय तो गाइस video कैसी लगी हमें कमेट करके जूरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें तो मिलते हैं आपको next video में अपना ध्यान रखें जैहिंद जैवारासी तो अब हम जा रहे हैं अपने म्यानमार की तरफ वापिस जहां पे की हमारा कैम्प है और भी ऐसी ऐसी इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें